अस्सलाम स्टूडेंट्स, आज हम कंप्यूटर पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप अपनी बुक देख लिए। आपकी बुक का नाम है कंप्यू ब्रेन, क्लास सिक्स की आपकी ये कंप्यूटर की बुक है, ठीक है। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले आपको कंटेंट दिखा देते हैं, उसमें सिलेबस बता देते हैं कि आपका एनुअल का सिलेबस क्या है। तो जल्दी से आप सभी लोग क्या करेंगे, इसका कंटेंट ओपन कर लेंगे स्टूडेंट्स। और यहाँ देखिए, हमने ऑलरेडी पिछली बार आपको जब चैप्टर नंबर नाइन पढ़ाया था तब बताया था कि एनुअल का सिलेबस क्या है। हमने बताया था चैप्टर नंबर नाइन और चैप्टर नंबर एट आपको ये पढ़ना है एनुअल के सिलेबस के लिए, ठीक है। यही दोनों चैप्टर्स आपको चैप्टर नंबर नाइन और चैप्टर नंबर टेन यही पढ़ने हैं, ठीक है, जिसमें हम चैप्टर नंबर नाइन करा चुके हैं। ये हमने कराया था पार्ट एट में, क्योंकि हमने चैप्टर नंबर एट करा कटा दिया था, आपको कट करवा दिया था, तो वरना ये होता पार्ट एट में। तो पार्ट नंबर एट में हमने ये कंप्लीट कराया था और आपसे कहा था हम नेक्स्ट टाइम जो चैप्टर नंबर टेन करेंगे वो पार्ट नाइन में करेंगे। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं chapter number ten, part number nine में स्टार्ट करेंगे, पेज नंबर एट्टी टू। तो पेज नंबर एट्टी टू आप जल्दी से ओपन कर लिए, पेज नंबर एट्टी टू। हमने यहाँ पर पेज नंबर 82 ओपन कर लिया है। देखिए हमारा पेज नंबर 82, चैप्टर का नाम है हमारा more about email and internet. हम इसमें थोड़ा सा और जानेंगे ईमेल और इंटरनेट के बारे में। और चैप्टर नंबर है हमारा 10। देखिए हमने यहाँ पर पार्ट मेंशन किया है, पार्ट कौन सा लिखा हमने, पार्ट नंबर 9। और डेट, डेट तो आपको लिखनी है किस दिन की, जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड होगी, यानी पार्ट 9 जिस दिन यूट्यूब पर आएगा उस दिन जो तारीख होगी यहाँ पर आप लिख दिएगा। पहले देख लेते हैं हमें इस चैप्टर में पढ़ना क्या है, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन। तो यहाँ देखिए, in this chapter you will be able to learn about email and internet. ये कह रहे हैं इस चैप्टर में आप इस लायक हो पाएंगे कि आप ईमेल और इंटरनेट के बारे में जान पाएंगे और पढ़ पाएंगे। इट्स इंट्रोडक्शन, उसका इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, ईमेल अकाउंट को क्रिएट करना, ईमेल के बेनिफिट्स, उसके फ़ायदे देखेंगे, उसके फ़ायदे के बारे में समझेंगे क्या फ़ायदा है, कैसे ईमेल अकाउंट बनाया जाता है, ठीक है। ट्रेवलिंग ऑफ ईमेल, ईमेल को ट्रेवल करना एक जगह से दूसरी जगह, ईमेल को सेंड करना, रिसीव करना कैसे होता है, ठीक है। Application of in email account, email account का एप्लीकेशन क्या है, उसका इस्तेमाल क्या है, हम ईमेल अकाउंट बनाते हैं तो हम क्यों बनाते हैं। Introducing and applying internet, introducing and applying internet मतलब इंटरनेट को इंट्रोड्यूस करेंगे और अप्लाई करना सीखेंगे, इस्तेमाल करना सीखेंगे कि इंटरनेट का हम इस्तेमाल कैसे करते हैं। पहले यहाँ पर अब है इंट्रोडक्शन। पहले ये बताया कि हमारा टॉपिक क्या, टॉपिक क्या क्या है, क्या क्या पढ़ना है। यहाँ देखते हैं इंट्रोडक्शन। ईमेल इज, ईमेल और इलेक्ट्रॉनिक मेल, ई से इलेक्ट्रॉनिक होता है तो हम शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं ईमेल, ठीक है। ईमेल और electronic mail is a means to receive and send message from one computer to another computer anywhere throughout the world. क्या है ईमेल जो है हमारा, यह हमारा इलेक्ट्रॉनिक मेल है, आप कुछ भी के लिए, ये एक ज़रिया है जिसके ज़रिए हम क्या करते हैं, मैसेज रिसीव करते हैं और सेंड करते हैं एक जगह से दूसरी जगह और एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर, थ्रू आउट द वर्ल्ड, कहीं भी वर्ल्ड में कहीं भी बैठा हो इंसान। Which can be include text, उसके अंदर क्या क्या हो सकता है, मैसेज के तौर पर हम टेक्स्ट लिख सकते, लिख के भेज सकते हैं, पिक्चर भेज सकते हैं, म्यूजिक भेज सकते हैं, ठीक है, यहाँ तक कि वीडियो फाइल्स भी जा सकती हैं। It is one of the most cost effective and fastest means of communication. ये सबसे ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव और फास्टेस्ट मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है, सबसे तेज़ हम यहाँ से कम्युनिकेट कर सकते हैं और सबसे अगर देखा जाए तो ये महंगा भी नहीं पड़ता, बहुत सस्ता पड़ता है।
For receiving or sending an email we need an email account. ये कह रहे हैं अगर हमें कहीं पर ईमेल भेजना है या रिसीव करना है, लेना किसी के पास से, अगर रिसीव हमारे पास ईमेल आ रहा है तो उसके लिए हमारे पास ईमेल आईडी होनी चाहिए, ईमेल अकाउंट होना चाहिए। And the address of the receiver, for example A B C at Gmail dot com is an email address. और रिसीवर का एड्रेस होना चाहिए जहाँ से जिसे हमें रिसीव करना है या जिसे भेजना है। अगर हम किसी को ईमेल भेज रहे हैं तो हम किसे भेजेंगे, ठीक है। हम लिखते हैं from, from dash to dash, मतलब हमने इसकी तरफ से उस तक। तो इस तरह से हमें इसमें भी क्या करते हैं, जिसे हमें ईमेल भेजना है तो उसका ईमेल आईडी यानी ईमेल एड्रेस जो होता है उसका नाम वो पता होना चाहिए, या अगर वो हमारे पास कोई ईमेल भेज रहा है तो उसे हमारा नाम पता होना चाहिए, हमारी ईमेल आईडी का नाम पता होना चाहिए, यूज़र नेम पता होना चाहिए। तो ये कह रहे हैं in A B C, sorry in which A B C is the user name. A B C क्या होता है, यूज़र नेम होता है। ए बी सी की जगह यहाँ पर क्या लिखते हैं, Raghu at Gmail dot com, Rahul at Gmail dot com, ठीक है, Shaila at Gmail dot com, ठीक है, Samreen at Gmail dot com, Ravi at Gmail dot com, कुछ भी लिख सकते हैं आप। यहाँ पर नाम होता है, ये हमारा होस्ट सर्वर का नाम होता है, ठीक है। और लॉगिन नेम, इसे हम लॉगिन नेम भी कहते हैं। और जी मेल डॉट कॉम जो है हमारा, इसे हम क्या कहते हैं, डोमेन नेम और सर्विस प्रोवाइडर। सर्विस प्रोवाइडर का जो डोमेन नेम है, Gmail dot com, Yahoo dot com, ठीक है, कई होते हैं ऐसे। And at is the symbol pronounce as at the rate of, और ये जो सिंबल है बच्चों, ये वाला जो ए है ऐसे गोल करके, इसे हम कहते हैं एट द रेट। इसे हम क्या पढ़ते हैं पूरा, हम इसे कहते हैं एट द रेट, यानी A B C at the rate Gmail dot com, ठीक है, इसे हम कहते हैं at the rate. Symbol pronounce as at the rate, हम इसे कैसे पढ़ते हैं, at the rate. How to create an email account, ये कहें हम जल्दी जल्दी पढ़ेंगे, कुछ इसमें नया नहीं है, बहुत आसान चैप्टर है। अब ये बताएंगे कि ईमेल अकाउंट कैसे बनाते हैं, ठीक है। There are many program such as Gmail, Yahoo, Rediffmail etcetera that offers email account for free of cost. ये कह रहे हैं कई जीमेल, कई प्रोग्राम हैं जैसे कि जीमेल है, याहू है, रेडिफमेल है और एक्सेट्रा, मतलब और भी ऐसे प्रोग्राम हैं जो कि आपको ईमेल अकाउंट बनाने के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट जो है क्या करते हैं, अकाउंट प्रोवाइड करते हैं, ईमेल अकाउंट प्रोवाइड करवाते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, जिससे आप अपना ईमेल अकाउंट बना सकते हैं। To create an email ID in W W W dot Gmail dot com follow the given step below. ये कह रहे हैं अगर आप जी मेल डॉट कॉम पे यानी जी मेल यूज़ कर रहे हैं, जी मेल प्रोग्राम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, अपनी आईडी बनाने के लिए, तो आपको क्या करना है, पहला स्टेप क्या करना है, make sure that you are connected to the internet, open any web browser. सबसे पहले देखना है आप जो है इंटरनेट से कनेक्ट हैं, आपके पास इंटरनेट है, आपका इंटरनेट खुला है नहीं, खुला है तो कोई सा भी वेब ब्राउज़र खोलिए। आपने क्रोम खोला, इंटरनेट एक्सप्लोरर खोला, कुछ भी खोला, उसके बाद क्या करेंगे, वहाँ पर लिखेंगे W W W dot Gmail dot com in the address bar and press the enter key. मतलब जहाँ पर हमें सर्च करना होता है, सर्च करके, जैसे आप गूगल खोला है, गूगल में हमें सर्च का ऑप्शन होता है, वहाँ पर लिखेंगे, वहाँ पर लिखेंगे W W W dot Gmail dot com. उसके बाद गो पे यानी एंटर कर देंगे। अगर कंप्यूटर पे हैं तो कंप्यूटर पे क्या करेंगे, एंटर का बटन दबा देंगे, ये माउस की मदद से गो कर देंगे। The home page of W W W dot Gmail dot com comes comes up. वहाँ पर क्या होगा, आपका जो होम पेज होगा W W W dot Gmail dot com का वो आ जाएगा खुलकर। उसके बाद स्टेप थ्री क्या होगा, for look looking for the sign in button and click on it. आपको क्या करना है, साइन इन बटन होगा, वहाँ पर क्लिक कर देना है।
फिर step four, type in the desired account name in the desired login name box. जो डिजायर्ड लॉगिन नेम बॉक्स होगा वहाँ पर design account, desired account name आपको भर देना है। एक होता है create my account, create, create, create new, एक आता है साइन इन। तो साइन इन जब करते हैं जब आपका पहले से हो, क्रिएट न्यू जब करते हैं जब आपको नया बनाना है। तो हम क्या कर रहे हैं, नया बनाना है तो हम क्रिएट न्यू पे करेंगे। यहाँ पर इन्होंने ये लाइन गलत बता दी है, ठीक है। फिर उसके बाद एक फॉर्म आता है, फॉर्म को फिल करना होता है। जैसे यहाँ पर है पेज नंबर 83 पे, नेक्स्ट पर देखो, यहाँ पर नाम आया, यहाँ पर साइन इन आया, सब ऑप्शन आया। अगर आपका पहले से अकाउंट है तब, और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर पूरा फॉर्म देता है भरने के लिए, कौन सा नंबर यूज़ करेंगे आप, ठीक है, कौन सा नाम रखेंगे, उसका पासवर्ड। तो जब आपको क्रिएट करना है तो इस तरह से फॉर्म आता है, क्रिएट न्यू करके आता है, उस पर क्लिक करना होता है, ठीक है। फिर if the account name you have enter is already use by someone else, you receive a message along with a list of suggestion. मान लो आपने नाम यूज़ किया कि रा, Rahul at Gmail dot com, तो मान लो Rahul at Gmail dot com किसी और का भी ऐसे ही नाम से अकाउंट है, तो वो क्या कहेगा, वहाँ पर एक मैसेज आएगा कि this name is already in used, मतलब ये नाम पहले से इस्तेमाल में है, मतलब आप दूसरा नाम यूज़ करिए। तो आप वहाँ पर लिख दिएगा Rahul one two three at Gmail dot com, Rahul three two four at Gmail dot com, थोड़ा सा अलग लिखना होता है, सेम यूज़र नेम नहीं लिख सकते। Fill the entries correctly and click the, यहाँ पर नेक्स्ट बटन है, ठीक है। मतलब सबसे पहले क्या करना है, सारा जो फॉर्म होगा उसे फिल करने के बाद क्रिएट माई अकाउंट करके होगा, उस पर create to Gmail, create my Gmail, उस पर क्रिएट कर देंगे। जैसे क्लिक कर देंगे अब क्या होगा, एक कंफर्मेशन पेज आएगा, ठीक है। जैसे आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे क्या होगा, to submit your form, submit button पे क्लिक करेंगे, मतलब आपने फॉर्म भर लिया, आप क्लिक करेंगे, अगर आपका फॉर्म सही भरा है तो ये सबमिट हो जाएगा, नहीं भरा है तो वहाँ पर रेड रेड आ गया। देखिए यहाँ पर मान लिया आपका पासवर्ड गलत है या आपका नाम गलत है तो वहाँ पर रेड रेड आ जाएगा और वहाँ पर फिर चेंज करिए आपने, मतलब हो सकता है कि नाम दो लोगों का सेम हो रहा है, एक और राहुल नाम का आदमी हो, आप भी राहुल नाम के आदमी हैं, आपने भी राहुल नाम से बनाई, उसने भी राहुल नाम से बनाई, तो आपका नाम थोड़ा अलग करने की वजह से वेबसाइट क्या करती है, वो रॉन्ग बताते देती है और रेड रेड आ जाता है। तो आपको नाम थोड़ा सा चेंज करना होगा, राहुल वन टू थ्री फोर, ठीक है, Rahul at the rate Gmail dot com है तो Rahul one two three four at the rate Gmail dot com, ऐसे करेंगे आप। फिर जब आपका फॉर्म सबमिट हो जाए, बाद में क्या करेंगे, click continue to Gmail to open your email account window. फिर क्या होगा, आपकी ईमेल अकाउंट विंडो खुल जाएगी जब आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्या है, बेनिफिट्स ऑफ ईमेल। ईमेल के फायदे क्या हैं? Email is a form of technology which has change the face of modern communication. ये कह रहे हैं ईमेल जो है एक तरह की टेक्नोलॉजी है जिसने जो है मॉडर्न कम्युनिकेशन के फेस को चेंज कर दिया है, बिल्कुल बदल दिया है। देखिए मैं तेज़ पढ़ा रहा हूँ थोड़ा कि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, और आपको अगर तेज़ लग रहा है तो आप इसकी स्पीड कम करके देख सकते हैं, ठीक है। The characteristic which make emailing services the most popular and useful tool available on internet are, ये कह रहे हैं वो कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि ईमेलिंग सर्विसेज को मोस्ट पॉपुलर और यूजफुल टूल जो कि अवेलेबल हैं इंटरनेट पे, वो कौन कौन से हैं। ईजी टू यूज़ क्या है, इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, मतलब जिसकी वजह से इंटरनेट पे हम जो है इसे इस्तेमाल करते हैं। कि पहला इसकी खासियत यह है कि आसान है इस्तेमाल करना इसे। Email is the simplest form of communication, ये सबसे ज़्यादा सिंपलेस्ट फॉर्म का कम्युनिकेशन है। कम्युनिकेशन मतलब बातचीत करना, इंफॉर्मेशन शेयर करना, इंफॉर्मेशन रिसीव करना। It also assist us in managing our contact and immediately maintaining mail history. यहाँ तक कि ये हमें जो है अपने कॉन्टैक्ट और हमारी मेल हिस्ट्री को इमीडिएटली क्या करने के लिए, मैनेज करने के लिए, मेंटेन करने के लिए भी हमें मदद करता है, मतलब हेल्प करता है, या हमें ये वो चीज़ प्रोवाइड करता है, वो फंक्शन प्रोवाइड करता है जिससे हम अपने जो हमारी हिस्ट्री है, मेल हिस्ट्री है, उसे हम मेंटेन कर पाएँ, हमारा जो कॉन्टैक्ट है उसे हम मैनेज कर पाएँ। पेज नंबर 83 से पेज नंबर 84 ऊपर करिए। नेक्स्ट पेज नंबर 84, यहाँ पर देखिए स्पीड। दूसरा इसका फ़ायदा ये क्या है कि इसकी speed, email is delivered immediately anywhere throughout the world, not no other service matches the email in term of speed. ये कह रहे हैं ईमेल के मुकाबले कोई भी ऐसी सर्विस नहीं है, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं आई अब तक, कोई भी ऐसा कम्युनिकेशन सिस्टम नहीं आया जो ईमेल से तेज़ अपनी सर्विस, सर्विस प्रोवाइड कर दे। मतलब ईमेल जो है, आप जो है वर्ल्ड के इस कोने में बैठे हैं और इस कोने में कहीं ईमेल भेजना है तो कुछ सेकंड के अंदर पहुंच जाता है, ठीक है। कोई भी स्पीड ले आइए इतनी तेज़ नहीं हुई यहाँ तक कि ईमेल जैसे जा रहा है। फिर है हमारा सिक्योर एंड रिलायबल। हमारा ये सिक्योर होता है, रिलायबल होता है, मतलब ये सेफ होता है, रिलायबल होता है, भरोसेमंद होता है, ठीक है। Email is one of the most secure means of communication and consistent effort are also being made to improve the security of electron mails, electronic mails. ये क्या कह रहे हैं, ईमेल जो है बहुत ज़्यादा मोस्ट सिक्योर है हमारा कम्युनिकेशन के लिए, और अभी भी इसके ऊपर एफर्ट करते रहते हैं जो लोग बाग हैं इसके जुड़े हुए हैं, जो लोग इसमें सॉफ्टवेयर में जुड़े हुए हैं, जो इसमें काम करते हैं, वो क्या करते हैं, इसकी सिक्योरिटी के लिए अभी भी इंप्रूवमेंट में काम करते ही रहते हैं कि और बेहतर बनाया जाए, कि और, और कोई हो वो चुरा ना ले, आपके मेल ना पढ़ ले, तो इसके लिए सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़्यादा सिक्योर है। फिर है हमारा कन्वर्सेशनल एंड इनफॉर्मल। ये कन्वर्सेशनल है, इनफॉर्मल है। जैसे the language use in email is very simple and thus makes the communication informal. जो इसमें ईमेल हम जो यूज़ करते हैं, ईमेल जो है हमारा, इसमें जो लैंग्वेज होती है बहुत ज़्यादा आसान होती है और ये कम्युनिकेशन इनफॉर्मल बनाती है, बहुत आसान बनाती है। Because receiving and sending mail takes less time, क्योंकि हमें पता है ईमेल को रिसीव करना और सेंड करना बहुत ज़्यादा कम टाइम लगाता है। Therefore it can also be use as an important tool for interaction, और इसीलिए हम जो है एज अ इंटरेक्शन के लिए, बातचीत करने के लिए हम इसे एज अ टूल यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं जो है वीडियो भेज रहा हूँ कहीं पर, या कहीं पर मैं, अ, मैसेज कर रहा हूँ चैट पर, तो उसमें मैसेज हल्के जा रहे हैं, देर लग रही है। ईमेल में क्या है, फ़ौरन के फ़ौरन जाता है। इन्वायरमेंट फ्रेंडली, इन्वायरमेंट फ्रेंडली मतलब ये इन्वायरमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाता। Postal mails use paper as a means to send letter. जैसे हमें पता है पोस्टल मेल जो होते हैं हमारे, हम क्या करते हैं, लेटर सेंड करते हैं, उसमें जो है हम कागज़ पे लिखते हैं खत और भेजते हैं, तो उसमें क्या होता है, कागज़ बर्बाद हो रहा है। Email has save enough numbers of trees from being axed, annexed होना चाहिए था, यहाँ पर एक्स लिखा है, ठीक है, एनेक्स्ड। और ईमेल जो है, ईमेल के जरिए क्या है, कोई कागज़ कोई कुछ नहीं यूज़ हो रहा उसमें जो है, और कागज़ नहीं यूज़ हो रहा है तो हमारे पेड़ भी बच रहे हैं। It also save fuel required to transportation. और यहाँ तक कि जैसे कि अब मेरे खूब सारे, अ, मैंने कहा यहाँ से अलीगढ़ से दिल्ली जो है हमारे खत जा रहे हैं, लेटर जा रहे हैं, तो उसके लिए गाड़ी चाहिए, उसके लिए पेट्रोल चाहिए। ईमेल के लिए कोई पेट्रोल नहीं चाहिए, वो यानी वहाँ पर उसने फ्यूल भी बचा लिया।
एडवर्टाइजिंग टूल, हम ईमेल को एडवर्टाइजिंग टूल के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब कोई भी चीज़ एडवर्टाइज कर सकते हैं। Email, email is also frequently use by companies to advertise their product. जो ईमेल है उसे जो है ज़्यादातर कंपनीज भी अपने प्रोडक्ट को फ्रीक्वेंटली एडवर्टाइज कराने के लिए भी इस्तेमाल कराते हैं। उसके बाद हाउ ईमेल ट्रेवल्स, ईमेल कैसे ट्रेवल करता है। To send an email you required a connection to the internet and access to a mail server. ये कह रहे हैं अगर आपको ईमेल सेंड करना है तो आपको ज़रूरत पड़ेगी किसकी, इंटरनेट की, कि आपका इंटरनेट खुला हो और आपके पास एक मेल सर्वर हो। The standard protocol use for sending an email internet sorry an internet email is known as S M T P, simple mail transfer protocol. जो स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल जो हम इंटरनेट ईमेल भेजने के लिए यूज़ करते हैं वो कौन सा है, S M M T, S M T P. S M T P की फुल फॉर्म क्या है, simple mail transfer protocol. It functions in conjunction with P O P. और ये जो है कंजक्शन यानी उसके साथ जुड़ा हुआ है, किसके साथ, पी ओ पी के साथ फंक्शन करता है, जैसे कि पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल सर्वर, उसके साथ जुड़कर ये काम करता है, ठीक है। When you send an email your computer sends it to an S M T P. जब आप ईमेल भेजते हैं तो आपका कंप्यूटर जो है एस एम टी पी के पास, एस एम टी पी एक सर्वर है, वो वहाँ से आपका ईमेल लेगा हमारे कंप्यूटर से, फिर वहाँ से पहुँचाएगा। The server in turns look at the email address and forward it to the recipient mail. फिर क्या होगा, उसमें देखिएगा वो सर्वर कि हमने हमारा जो ईमेल है वो कहाँ से आया है और किस ईमेल पर जा रहा है, किस ईमेल आईडी पर जा रहा है, उसका कहते हैं हम एड्रेस, ईमेल एड्रेस। तो ईमेल एड्रेस को देखेगा और वहाँ पर फॉरवर्ड कर देगा रिसीव एंड मेल सर्वर जो होगा। Where it is stored until the addresses retrieves it. वो वहाँ पर क्या होगा, स्टोर रहेगा जब तक एड्रेसेस जो हैं रिट्रीव्स ना हो जाए, उसे रिट्रीव ना कर ले। उसके बाद ईमेल प्रोग्राम, ईमेल प्रोग्राम क्या होता है, when you receive an email message your internet service provider software keep the message in your personal mail box. ये कह रहे हैं जब ईमेल प्रोग्राम क्या होता है, जब आप एक ईमेल मैसेज रिसीव करते हैं आप, तो क्या होता है, आपके जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होता है सॉफ्टवेयर, वो आपके मैसेज को आपके पर्सनल मेल बॉक्स में रखता है। ऐसा नहीं कि आपके मेल बॉक्स से बाहर आ गया कोई भी पढ़ रहा है। Your mail box is a storage place generally residing on the computer that links to the to, that links you to the internet. क्या होता है, जो आपका मेल बॉक्स होता है वो आपकी स्टोरेज प्लेस होती है जहाँ पर सारे ईमेल आते हैं और वो जनरली जो है आपके कंप्यूटर पे लिंक होता है इंटरनेट से। Such as the server operated by your I S P, जैसे कि सर्वर होता है आपके I S P के जरिए जो ऑपरेट किया जा रहा होता है, I S P internet service protocol, ठीक है। The uh server that consist of users mail box, वो सर्वर जो कि आपके यूजर्स मेल बॉक्स को कंसिस्ट करता है, and associated email message is known as mail server, और वो सारे जो ईमेल मैसेजेस एसोसिएट करता है उसे हम कहते हैं mail server. Email programs allow users to manage the mails through functions such as send, forward, print, delete etcetera. और जो ईमेल प्रोग्राम होते हैं वो यूजर्स को अलाउ करते हैं जिससे हम मेल जो है फंक्शंस करने से क्या कर पाएँ, मैनेज कर पाएँ, ठीक है, such as send, forward, print, delete etcetera. The most popular email program are Hotmail, Outlook and Gmail. जो most, most popular email program है वो कौन-कौन से हैं हमारे, हॉटमेल, जीमेल और आउटलुक, ये हमारे मोस्ट पॉपुलर ईमेल प्रोग्राम है, ठीक है।
फिर नेक्स्ट पेज, अब पेज नंबर 84 से पेज नंबर 85 पर आ जाइए। यहाँ देखिए पेज नंबर 85 टॉप पर, यहाँ पर कुछ नहीं, बस ऐसे यहाँ पर पिक्चर्स दिख रही हैं आपको। यहाँ से है हमारा main application of an email account. Email account का एप्लीकेशन क्या है, इस्तेमाल क्या है। To access your email account you are required to log in और साइन इन। ये कह रहे हैं अगर आपको ईमेल अकाउंट इस्तेमाल करना है, यूज़ करना है, सबसे पहले साइन इन होना चाहिए, या हम उसे कहते हैं लॉग इन। ठीक है, अपनी ईमेल आईडी लॉग इन करो या साइन इन करो। स्टेप फर्स्ट, पहला step, open the website in which you have created your account. सबसे पहले आपने जिस वेबसाइट में अपना अकाउंट क्रिएट किया है वो वेबसाइट खोलिए, यानी जीमेल हो, ठीक है, या आउटलुक हो, या हॉटमेल हो, या याहू हो, कोई सा भी डॉट कॉम हो, जिसमें आपने अकाउंट बनाया है वो ओपन करिए। उसके बाद step two, enter your login name. यहाँ पर अपना नाम, जैसे यहाँ पर मैंने लिखा Mohammad Aamir at Gmail dot com, ठीक है, इस तरह से मैंने नाम लिखा। उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड, जो कि किसी और को नहीं बताना है, सिर्फ हमें पता होना चाहिए, ठीक है। And password in appropriate box, यहाँ पर पासवर्ड वाले में पासवर्ड, नाम वाले में नाम। Step three, click on sign in button, your account window comes up. जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपकी जो अकाउंट होगा, अकाउंट विंडो होगा, वो आपका खुलकर आ जाएगा फ़ौरन। फिर यहाँ पर कंपोज क्या है, कंपोज मेल, मेल कंपोज करना। मेल कंपोजिंग करने का मतलब क्या है और कैसे करते हैं, मतलब एक जगह से मेल इधर से उधर भेजना। This option is use to write an email. Compose mail का ऑप्शन किस लिए यूज़ करा जाता है, ईमेल लिखने के लिए, ठीक है। Step first, click on compose button. सबसे पहले कंपोज बटन पे क्लिक करना है। The compose window comes up, वहाँ पर एक कंपोज विंडो खुल के आएगी जहाँ पर आप ईमेल लिखेंगे। Step two, enter address of the receiver, emails ID to in, sorry email ID in to area area. एक जगह लिखा होगा टू, एक लिखा होगा सब करके, फिर एक जगह लिखा होगा फ्रॉम। यहाँ पर बॉक्स, ऐसे करके बॉक्स, फिर यहाँ पर ऐसे बॉक्स, फिर ऐसे बॉक्स होता है, ऐसे पॉइंट। टू वाले में जिसे भेज रहे हैं उसकी ईमेल आईडी, मान लो मैंने एक लड़के को भेजा जिसका नाम है समीर, तो मैं लिखूंगा Sameer at Gmail dot com, उसका नाम, उसकी यूज़र आईडी नाम, यूज़र नेम, कोई भी नाम हो, किसी जो भी उसने नाम यूज़ किया हो। सब्जेक्ट किस चीज़ से रिलेटेड मैं ईमेल भेज रहा हूँ, फिर यहाँ से कहाँ से जा रहा है, फिर मैं यहाँ लिखूंगा Aamir at Gmail dot com, मतलब मैं भेज रहा हूँ तो मैं अपनी आईडी। उसके बाद if you desire to send a 85 से 86 पर आइए, if you desire to send a send a copy of the same page to some other person. अगर ये कह रहे हैं, अगर आप चाह रहे हैं कि आप सेम कॉपी जो है दूसरे पर्सन को भेजें, जो आपने ईमेल उन्हें भेजा है उसे ही वही ईमेल दूसरे लोगों को भेजें, तो क्या करना है, enter their email address in C C carbon copy area. Carbon copy area में सी सी लिखा होता है, वहाँ पर आपको क्या करना है, उसका ईमेल एड्रेस एंटर करना है, मतलब जिसे भेजना है उसका। If you desire to send the same message to other person without letting them know about the fact that others also have receive the same message. अगर आप चाह रहे हैं कि आपको मैसेज भेजना है मगर उससे ये ना पता चले कि यही मैसेज मैंने दूसरे को भेजा है, मगर मैंने मान लो कि मैंने दो लोगों को मैसेज भेजा और मैं चाह रहा हूँ दोनों को ये ना पता चले कि मैंने दोनों को सेम मैसेज भेजा है, तो उसके लिए क्या करना है, type their address in B C C, blind carbon copy वाले में एड्रेस लिखना है दोनों का। अगर मैं सी सी वाले में लिखूंगा तो उसे पता चल जाएगा कि मेरे पास भी आया है और इसके पास भी यही मैसेज आया है। अगर मैं बी सी सी वाले में लिखूंगा तो उसके पास ये नहीं पता चलेगा कि सिर्फ मेरे पास आया है या किसी और के पास भी आया है, उसे ये लगेगा कि सिर्फ मेरे पास ही मैसेज आया है।
उसे ये नहीं पता चलेगा कि यही सेम मैसेज इस लड़के ने दूसरे को भी किया है, ठीक है, ईमेल मतलब। Step three, enter subject of the mail in the subject area. Subject area में मेल का सब्जेक्ट क्या है, ठीक है, अगर पार्टी है तो हम लिख देंगे इन्विटेशन टू पार्टी, ठीक है, इस तरह से मतलब टॉपिक लिख देंगे कि इसलिए हम ईमेल लिख रहे हैं। Step four, type the content of your message in the space given. वहाँ पर स्पेस गिवन होगा, वहाँ पर अपना मैसेज लिख देना है क्या है। वहाँ पर जैसे मान लो हमारे घर में बर्थडे पार्टी है, हम लिखेंगे invitation to my little brother या यंगर ब्रदर, ब्रदर, ठीक है, बर्थडे पार्टी। तो इस तरह से हम लिखेंगे। उसके बाद ये हमारा सब्जेक्ट हो गया। फिर हम लिखेंगे यहाँ पर जो हमारी मैसेज लिखना है, सब्जेक्ट, एंट्री सब्जेक्ट, यहाँ पर, फिर यहाँ पर टाइप योर मैसेज, यहाँ पर पूरी जगह होती है मैसेज लिखने की। इसमें लिखते हैं कि इतने बजे है, आपको इतने बजे आना है, इस गेस्ट हाउस में आना है, ठीक है, इस तरीके से जो हमें बताना है वो। उसके बाद click on the send button, यहाँ पर सेंड का बटन होता है, इस पर क्लिक करेंगे, मैसेज पहुँच जाएगा। अटैचिंग अ फाइल, अगर आपको कोई फाइल अटैच करनी है तो क्या करना होगा, तो देखिए यहाँ पर you can send file such as voice message, pictures, videos and other document as an attachment with your email. ये कह रहे हैं आप जो है मैसेज के तौर पर, पिक्चर के तौर पर, वीडियोस के तौर पर क्या कर सकते हैं, और दूसरे डॉक्यूमेंट्स जैसे कि हमारे जो ईमेल जा रहा है उसके साथ साथ हम अटैच करके भेज सकते हैं। मतलब मैंने ईमेल भेजा, उसके साथ मैंने वीडियो भेज दी, वॉइस मैसेज भेज दिया, चैट भेज दिए, ठीक है। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, ईमेल के साथ अटैच कर सकते हैं और भेज सकते हैं। To achieve, sorry, to attach a file in W W W dot Gmail dot com, follow the given steps below. क्या कह रहे हैं ये, अगर आपको W W W dot Gmail dot com जो आपकी फाइल है, मतलब आप जिस पे यूज़ कर रहे हैं, जो आपने ईमेल खोल रखा है, वहाँ पर अगर आपको फाइल भेजनी है तो उसके स्टेप्स बताए हैं कैसे आपको फाइल भेजनी चाहिए और कैसे भेजनी है। क्लिक ऑन डैश लिंक, यहाँ पर एक लिंक होता है इस तरह का, उस पर ये लिंक होती है, इस पर क्लिक करेंगे। In the compose window, compose window के अंदर ही जहाँ पर आपने कंपोज पे क्लिक किया था, कंपोज वाले बटन पे, वहीं पर ऐसे करके बटन बना होगा साइन, उस पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। Available just below the subject area, जो कि आपके सब्जेक्ट एरिया के नीचे ही बना होता है, जहाँ पर आप सब्जेक्ट लिखते हैं वहीं के नीचे ही लिखा होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये लिखा हुआ है अटैच का, यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे। Select the file to be attach, फिर उसके बाद आपकी फाइल आएगी, ये फाइल है, कोई सी भी फाइल अटैच करनी है सेलेक्ट कर लिए। Step two, step three click here, फिर यहाँ पर, यहाँ पर क्लिक कर देंगे, सिलेक्ट हो जाएगी। सिलेक्ट होने के बाद you see the name of your attach file and its size also in the compose window. अब आप देखेंगे जो आपकी कंपोज विंडो है उसके अंदर उस साइज, उस फाइल का नाम, साइज सब कुछ ही विंडो के अंदर नजर आने लगेगा, यानी सिंपल वो अटैच हो गई। 87 पर आइए, पेज नंबर 87 टॉप पर देखिए। Step four click on the send button, फिर सेंड पे क्लिक कर देना है, मेल पहुंच जाएगा। इनबॉक्स क्या होता है? इनबॉक्स क्या होता है, वो जगह जहाँ पर आपके मेल आते हैं सारे, जहाँ से आप अपने पुराने मैसेज वहाँ से पढ़ते हैं, ठीक है, ये ऑप्शन होता है। This contain all your receive mail, यहाँ पर सारे आपके रिसीव मेल होते हैं, जहाँ जो आपके मेल आए होते हैं वो यहाँ पर इनबॉक्स में होते हैं। The number along with the inbox links signifies the number of unread और न्यू मेल्स। इसमें इनबॉक्स के अंदर ये भी लिखा होता है रीड, टोटल और अनरीड, मतलब आपने कितने पढ़ लिए मेल, टोटल कितने हैं, और अनरीड मतलब कितने आपने नहीं पढ़े हैं मेल, वो सब लिखे होते हैं। To read mail follow the given steps. अगर आपको मेल पढ़ना है तो आपको क्या करना है, आपको दिख रहा है कि आप हमारे मेल आए हुए हैं, हमने पढ़े नहीं है। अनरीड, अनरीड 60 लिखा है, मतलब आपने आपके मोबाइल में या आपके कंप्यूटर में 60 मेल आए, 60 मेल आए, आपने पढ़े नहीं। तो आपको पढ़ना क्या है, सबसे पहले पढ़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, इनबॉक्स में गए, इनबॉक्स ऑप्शन पे क्लिक किया, वहाँ पर होगा आपका click on the mail to be open and read the message. जो आपको मेल पढ़ना है, खूब सारे मेल होंगे, उस पर क्लिक करके जो आपको मेल पढ़ना है वो पढ़ लिए। ओपनिंग एंड अटैचमेंट, अटैचमेंट जो आपने अटैच किया है उसे खोलना है तो क्या करेंगे आप, the mails with an attachment are displayed with a paper clip. ये कह रहे हैं जो आपका मेल जो अटैचमेंट के, अटैचमेंट के साथ डिस्प्ले होगा वो कैसे डिस्प्ले होगा, एक पेपर क्लिप के साथ, ऐसा लगेगा पेपर क्लिप है, ऐसा करके आइकन बना होगा। आपने कोई वीडियो मैसेज वॉइस अटैच किया है तो आपको वॉइस नहीं दिखेगी, ऑडियो नहीं दिखेगी, क्या होगा, इस तरह से आइकन बनाएगा, ठीक है। To open attachment follow the given steps below. ये कह रहे हैं अगर आपको अटैचमेंट ओपन करना है तो आपको इसके स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। पहला step, open your account and click on inbox option. सबसे पहले अपना अकाउंट ओपन किया, इनबॉक्स पे क्लिक किया, click on mail with an attachment, उस मेल को ओपन करो जिसमें अटैचमेंट आपने कर रखा है। उसके बाद the mails open with the message and the list of attach file. क्या होगा, आपका जो मेल है वो ओपन हो जाएगा और जो लिस्ट होगी अटैच फाइल की वो भी ओपन हो जाएगी। Step 2, if there are more than one attach file click on download all attachment. अगर वहाँ पर एक से ज़्यादा अटैच फाइल होगी तो आपको वहाँ पर क्या करना है, डाउनलोड ऑल अटैचमेंट पे क्लिक कर देना है to download all the attach file on your hard disk. किस लिए कि आपकी हार्ड डिस्क पे वो अटैच फाइल डाउनलोड हो जाए। Eighty nine, sorry, eighty eight open करिए, पेज नंबर 88, पेज नंबर 88 है हमारे टॉप पे देखिए। स्टेप 3 क्या होगा, file downloaded, download dialog box come up. वहाँ पर जब फाइल डाउनलोड हो जाएगी वहाँ पर एक फाइल डाउनलोड डायलॉग बॉक्स खुल के आएगा। On the save button, save button पे, sorry click on the save button. फिर क्या करना है आपको, सेव बटन पे क्लिक करना है। Specify the location and click on save button. आपको लोकेशन बतानी है आप किस जगह पर सेव करना चाह रहे हैं उस फाइल को, और उस वहाँ पर फिर सेव बटन पे क्लिक कर देना है। स्टेप 4 क्या है, after completion the complete dialog box come up. जैसे ही ये सारा काम कंप्लीट होगा आपका कंप्लीट डायलॉग बॉक्स खुल के आएगा। Click on the open folder, open folder पे क्लिक करना है, ओपन फोल्डर बटन होगा वहाँ पर, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद क्या होगा, click on the open folder to view the downloaded box. जो आपका डाउनलोडेड फाइल्स है उसे देखने के लिए, व्यू करने के लिए क्या करना है, ओपन फोल्डर डायलॉग बॉक्स पे क्लिक कर देना है। ओपन फोल्डर बटन आएगा एक, उस पर क्लिक करना है। Step 5, double click on the zip file. Zip file पे डबल क्लिक करो, you see the files you have receive. तो आपको वहाँ पर वो फाइलें दिखेंगी जो आपको रिसीव्ड हुई होंगी एज एन अटैचमेंट, मतलब जो अटैचमेंट के तौर पर आपके पास फाइलें आई हैं। Double click to open the needed file, और फिर दोबारा डबल क्लिक करो, वो फाइल ओपन भी हो जाएगी।
फिर क्या है, रिप्लाई। रिप्लाई कैसे करेंगे भाई, रिप्लाई होता क्या है, चलिए ये देखते हैं पहले। You reply to receive message with the help of this option. ये कह रहे हैं रिप्लाई में क्या करते हैं आप, जो है रिप्लाई करते हैं रिसीव मैसेज। जैसे आपके पास कोई मैसेज आया हाय, तो आप क्या कहेंगे हाय, ठीक है। किसी ने कहा अस्सलाम वालेकुम, आप कहेंगे वालेकुम अस्सलाम, तो आप रिप्लाई करते हैं। तो आप क्या करेंगे, to reply to a message open the mail and click on the link. क्या करना है, अगर आपको किसी मैसेज को रिप्लाई करना है तो उसका पहले मैसेज जो आया, जो मेल आया है उसे ओपन करिए, उसके बाद रिप्लाई वहाँ पर बटन होगा, इस, इस पर क्लिक कर देंगे। Now type your message and click send. फिर अपना मैसेज टाइप करिए और सेंड पे दबा दिए तो आपका रिप्लाई चला जाएगा। फिर पेज नंबर 89 पर टॉप पर आइए, फॉरवर्ड। फॉरवर्ड में क्या होता है, मैसेज फॉरवर्ड मतलब भेजना। You can forward a copy of a receive email to other people with the help of this option. ये कह रहे हैं फॉरवर्ड की मदद से क्या होता है, आपके पास कोई मैसेज आया, आप अगर फॉरवर्ड करेंगे तो वही सेम मैसेज दूसरे के पास पहुंचा सकते हैं आप। To forward a message open the mail and click on the forward link. ये कह रहे हैं अगर आपको मैसेज फॉरवर्ड करना है तो आपको क्या करना है, पहले तो वो मेल ओपन करिए जो आप दूसरे को भेजना चाह रहे हैं। ओपन करा, वहाँ पर फॉरवर्ड लिखा होता है, फॉरवर्ड पे क्लिक करेंगे, रिप्लाई फॉरवर्ड यहीं बराबर में, फॉरवर्ड पे क्लिक करेंगे, फिर ऑप्शन आएगा किससे फॉरवर्ड कर रहे हैं, ठीक है, उसे जिसे फॉरवर्ड कर रहे हैं उसे फॉरवर्ड कर दिए। Now enter the address of the receiver and click on send. उसके बाद बिन क्या होता है, बिन, ठीक है, डस्टबिन की तरह बना होता है, इसे हम कहते हैं बिन। इसमें क्या होता है, all delete, all the deleted mails automatically move to this option. क्या होता है, आप जितने भी मेल डिलीट करते हैं वो इस ऑप्शन में, इस ऑप्शन में जाके रह जाता है, बच जाता है कि आप फर्दर उसे देख सकें। वहाँ से भी अगर डिलीट कर देंगे तो आप दोबारा नहीं ले सकते। You can restore the deleted mail from bin within thirty days. और 30 दिन तक रहेगा, 30 दिन के अंदर अंदर अगर आपने बिन के अंदर से नहीं निकाला तो आपका मेल डिलीट हो जाएगा वहाँ से भी। To delete a mail select the mail by clicking on the chat box, check box on the left of the mail and click delete button. क्या करना है, अगर आपको मेल डिलीट करना है, आपको मेल सेलेक्ट करना है, उसे क्लिक करके चेक बॉक्स पे क्लिक करके, जो कि आपके लेफ्ट में होता है, मेल के लेफ्ट में एक चेक बॉक्स बनाता है, उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए ऐसे करके बॉक्स है, सब पे क्लिक करते जाएँ, करते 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 जितने डिलीट करने हैं, यहाँ पर डिलीट बटन बना हुआ है, डस्टबिन बना हुआ है, इस पर क्लिक कर देंगे, क्या होगा, वो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर है to restore a delete mail. अगर आपका मेल रिस्टोर करना है, वापस आप लाना चाह रहे हैं जो आप डिलीट कर चुके हैं, follow the given step below. तो इसके स्टेप्स क्या हैं, step first on the left pane, left pane में गए, click the arrow next to more, more के आगे यहीं पर एरो बना होता है, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए ये रहा लेफ्ट पेन, यहाँ पर लिखा है मोर, मोर पे एरो बना है, एरो पे क्लिक करेंगे, एरो पे क्लिक करेंगे, फिर क्या होगा, सिलेक्ट बिन, वहाँ पर बिन ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करना है। The bin, sorry, sorry, the bin option open, क्या होगा, आपका जो बिन है वो ओपन हो जाएगा। स्टेप टू क्या है, select the mail you desire to restore. अब बिन ओपन होगा, बिन के अंदर वो सारे डिलीटेड आपके मेल होंगे जो उसमें आपने पहले डिलीट किए होंगे, फिर वो मेल बिन में पहुंच गए होंगे, तो वो आपको सिलेक्ट कर लेने हैं। उसके बाद ऑप्शन आएगा रीस्टोर, ठीक है, कहाँ जाना है, click on, click on move to button and choose inbox from the list to restore your mail back to in to your inbox. फिर क्या करना है, आपको वो मेल सारे चूज़ कर लेने हैं रिस्टोर करने के लिए, जो कि आपके इनबॉक्स में वापस आ जाएंगे अगर आप रिस्टोर कर देंगे, ठीक है।
फिर ये सब ऐसी बस पिक्चर है, आपको ये समझाया जा रहा है। फिर पेज नंबर 90 पर आइए, पेज नंबर 90, पेज नंबर 90 हमने ओपन कर लिया। यहाँ पर देखिए साइन आउट। साइन आउट क्या होता है, जैसे हमने साइन इन किया था, अपनी आईडी लॉगिन की थी, वैसे हम लॉग आउट करते हैं, अपनी आईडी वापस लॉग आउट करते हैं, साइन आउट करते हैं। After completing your task never forget to sign out from your account. ये कह रहे हैं जब आप अपना टास्क पूरा कर लें तो आप कभी मत भूलिए अपना अकाउंट साइन आउट करना, और else other people can access your account, वरना दूसरा इंसान आपका अकाउंट यूज़ कर लेगा। टू साइन आउट, ये कह रहे हैं साइन आउट करने के लिए क्या करना है, साइन आउट का बटन होता है वहाँ पर क्लिक कर देना है। The link available on the web page, जो कि वेब पेज पे ही लिंक लिखी होती है, वहाँ पर लिखा होता है साइन आउट, उस पर क्लिक करेंगे हो जाएगा। Note, if some emails site site sign out is also right as log out. ये कह रहे हैं नोट की बात ये है, कुछ जगह पर साइन आउट की जगह लिखा होता है लॉग आउट, तो लॉग आउट पे क्लिक कर देंगे तभी लॉग आउट हो जाएगा, साइन आउट हो जाएगा। It can be available anywhere of on the form as place by the designer of the site. ये कह रहे हैं जो जिसने फॉर्म बनाया है, जिसने वेबसाइट बनाई है, उसके हिसाब से वो कहीं पर भी अवेलेबल हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि सब राइट कॉर्नर में ही नीचे हो या लेफ्ट में हो, ठीक है, टॉप में भी हो सकता है, बॉटम में भी हो सकता है। जहाँ पर भी साइन आउट लिखा है वहाँ पर साइन आउट पे क्लिक कर दिए। साइन आउट नहीं लिखा है तो साइन आउट की जगह लिखा होगा, साइन आउट की जगह लिखा होगा लॉग आउट, मतलब लॉग आउट होना चाह रहे हैं आप। अब आया इंट्रोडक्शन टू इंटरनेट। इंटरनेट क्या होता है इसके बारे में तो जानते ही हैं आप, ये नेटवर्क ऑफ नेटवर्क कहलाता है, ठीक है। The internet also known as the net, internet को हम नेट भी कहते हैं, is an electronic communication network. ये एक इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन नेटवर्क है। It is one of the largest network that links millions और billions of computer all over the world. ये सबसे बड़ा लार्जेस्ट नेटवर्क है जो कि मिलियन बिलियन कंप्यूटर को पूरे वर्ल्ड में कनेक्ट करता है, लिंक करता है। You can access this network via communication devices and media such as modern modem, cable, telephone line and satellite. ये कह रहे हैं आप इस कम्युनिकेशन को यूज़, सॉरी, इस नेटवर्क को कैसे एसेस कर सकते हैं, कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, कम्युनिकेशन डिवाइसेस को यूज़ करके। कौन कौन से, जैसे कि मॉडम है, केबल है, टेलीफोन लाइन है, सैटेलाइट है। फिर आया हमारा internet is one of the major reasons why people buy computer these days. ये कह रहे हैं इंटरनेट ही मेन रीजन है जिसकी वजह से क्या करते हैं लोग बाग कंप्यूटर खरीदते हैं, वरना कंप्यूटर का क्या इस्तेमाल होता, क्या इस्तेमाल करते हैं, कंप्यूटर का कोई यूज़ ही नहीं था अगर इंटरनेट नहीं था तो। Through the internet society has access to information from all around the globe. ये कह रहे हैं इंटरनेट की मदद से ही, उसकी वजह से जो हमारी पूरी सोसाइटी है उसे जो है हमारे ऑल ओवर द ग्लोब की इन्फॉर्मेशन मिल पाती है। The advantage of the internet is that you can use it from a computer anywhere. फ़ायदा ये है इसका इंटरनेट का कि आप इसे जो है कहीं भी अपने कंप्यूटर की मदद से कहीं भी, घर पे हैं, स्कूल में हैं, कॉलेज में हैं, रेस्टोरेंट में हैं, वर्क पर हैं, जॉब करने गए, कहीं भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब तो हम मोबाइल में भी चलाते हैं, ठीक है। एप्लीकेशन ऑफ इंटरनेट, इंटरनेट के एप्लीकेशन यानी उसके इस्तेमाल। More than 1 billion people around the world use the internet daily for a variety of reasons. ये कह रहे हैं 1 बिलियन पीपल से ज़्यादा लोग जो है दुनिया में, हमारे वर्ल्ड में इंटरनेट को अलग-अलग तरीक़ों से अलग-अलग चीज़ों के लिए इस्तेमाल करते हैं। हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते, इतने सारे इसके इस्तेमाल हैं।
This includes reading newspaper, news, searching information, chatting with other people, making friends, sharing data and information, shopping, banking, playing games and listening to to music और वॉचिंग मूवीज़। ये सारे काम बताए जो लोग बाग इंटरनेट की मदद से करते हैं। क्या क्या करते हैं? न्यूज़ पढ़ते हैं, इन्फॉर्मेशन सर्च करते हैं, चैटिंग करते हैं, लोगों से दोस्त बनाते हैं, डेटा शेयर करते हैं, इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं, शॉपिंग करते हैं, बैंकिंग करते हैं, यहाँ तक कि खाना भी खरीदते हैं, ठीक है। जैसे हमारा स्विगी है, फ्लिपकार्ट है, क्या करते हैं? शॉपिंग करते हैं इनसे, गेम खेलते हैं, म्यूज़िक सुनते हैं, गाने सुनते हैं, वेब सीरीज़ सुनते हैं, सीरियल सुनते हैं, कार्टून देखते हैं, बहुत सारी चीज़ें देखते हैं। किसकी मदद से? सब कुछ इंटरनेट की मदद से। स्टे इन्फॉर्म, ये क्या है? Internet is valuable research tool. ये आपको इन्फॉर्म रखता है हर चीज़। जैसे कि इंटरनेट क्या है? एक वैल्यूएबल रिसर्च टूल है। इससे आप कोई सी भी चीज़ें रिसर्च कर सकते हैं, सर्च करके ढूंढ सकते हैं, उसके बारे में पता कर सकते हैं। गांधी जी के ऊपर हिस्ट्री चाहिए वो मिल जाएगा, सर सैयद अहमद खान के बारे में पता करना है वो मिल जाएगा, ठीक है। अकबर के बारे में पता करना है वो भी इंटरनेट पर मिल जाएगा। केक कैसे बनता है ये भी पता चल जाएगा, बिस्किट कैसे बनता है ये भी पता चल जाएगा, चाय कैसे बनती है ये भी पता चल जाएगा, ठीक है। जूस कैसे बनाते हैं, हर एक चीज़, छोटी से छोटी चीज़ इंटरनेट पे अवेलेबल है। It gives you access to inform information on any subject of interest. ये कह रहे हैं आपके इंटरेस्ट के हिसाब से आप जो सर्च कर रहे हैं वो उस तरीके की इन्फॉर्मेशन आपको देगा, हर चीज़ वहाँ पर मौजूद है। You can use internet's search facility to search just about any topic you can think of. ये कह रहे हैं आप जो है इंटरनेट सर्च फैसिलिटी जो है उसे आप यूज़ करके जो भी आप जिस टॉपिक पे भी सोच रहे हैं सर्च करना, आप उसे सर्च कर सकते हैं। This search information can help you with a school project और अ प्रेजेंटेशन एट वर्क। और ये सर्च इन्फॉर्मेशन आपको हेल्प कर सकता है किसमें, स्कूल प्रोजेक्ट में या प्रेजेंटेशन एट वर्क पे, ठीक है। जैसे आप जॉब कर रहे हैं, आप कोई प्रेजेंटेशन बनाना चाह रहे हैं, उसके हिसाब से आप कोई सर्च ऑप्शन यूज़ कर रहे हैं, सर्च कर रहे हैं कोई चीज़, वो भी आप इंटरनेट पे सर्च कर सकते हैं। आपको स्कूल से असाइनमेंट मिला, होमवर्क मिला कि आपको अर्थक्वेक के ऊपर लिखना है, आपको नहीं पता अर्थक्वेक के ऊपर ज़्यादा, तो आप क्या करेंगे, इंटरनेट से देख लेंगे कि अर्थक्वेक क्या होता है, कैसे आता है, कैसे प्रोसेस क्या होता है, सारी चीज़ मिल जाएगी वहाँ पर। फिर पेज नंबर 91 ओपन करिए, यहाँ पर देखिए दूसरा इसका यूज़ है email, electronic mail. Electronic mail भी हम इंटरनेट की मदद से ही भेजते हैं, अगर इंटरनेट नहीं होगा तो हम मेल भी नहीं भेज सकते। The electronic mail enable us to exchange message with people around the world. ये कह रहे हैं जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक मेल है वो हमें जो है मदद करता है लोगों से इधर उधर वर्ल्ड में जो है मैसेजेस को एक्सचेंज करने में, इंक्लूडिंग फ्रेंड, उसमें हमारे दोस्त भी होते हैं, फैमिली मेम्बर होते हैं, कलीग्स होते हैं, कस्टमर्स होते हैं, even people you meet on the internet, यहाँ तक कि वो लोग भी होते हैं जिनसे हम इंटरनेट पे ही मिले हैं। जैसे फेसबुक, वहाँ पर हमारे पहले से दोस्त नहीं होते हैं, कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जो हम इंटरनेट पे ही बनाते हैं। Email is quite fast, easy and inexpensive. जो ईमेल है वो बहुत ज़्यादा तेज़, बहुत ज़्यादा आसान और बहुत ज़्यादा सस्ता है, ठीक है। एंटरटेनमेंट मतलब ये एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करता है, हम इस पर मूवीज़ देखते हैं, अगर बोर हो रहे हैं कॉमेडी सीरियल्स देख लिए, ठीक है, कार्टून देख लिए। The internet offer many different forms of entertainment. ये कह रहे हैं इंटरनेट जो है हमें अलग अलग फॉर्म के एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करता है।
ऑफर करता है। जैसे you can find scenes from the latest film, latest film के सीन्स देख सकते हैं, फाइटिंग सीन देख सकते हैं, ठीक है, एक्शन मूवीज़ देख सकते हैं, watch live matches and listen to music, यहाँ तक कि हम लाइव मैच जो चल रहे होते हैं वो देख सकते हैं और म्यूजिक भी सुन सकते हैं। दूसरा program, you can find thousand of program that can be use on your computer. ये कह रहे हैं आप हज़ारों प्रोग्राम जो कि आप अपने कंप्यूटर पर यूज़ कर सकते हैं वो आप इस पर फाइंड कर सकते हैं, such as word processor, drawing programs, games and accounting programs. जैसे आप वर्ड प्रोग्राम, अगर वर्ड प्रोसेसर आप अपने अकाउंट इसमें कंप्यूटर में यूज़ करना चाह रहे हैं तो आप उसे भी फाइंड कर सकते हैं। गेम खेलना चाह रहे हैं, गेम डाउनलोड कर सकते हैं। अकाउंटिंग प्रोग्राम है, अकाउंटिंग प्रोग्राम, तो उसे भी आप डाउनलोड करके रख सकते हैं, उसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम जो अवेलेबल होते हैं इंटरनेट पे। बाय एंड सेल, हम चीज़ें खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। You can order product on the internet even while sitting at home. ये कह रहे हैं आप जो है प्रोडक्ट जो है इंटरनेट की मदद से इंटरनेट पर ऑर्डर कर सकते हैं, चाहे आप अपने कमरे में घर पर बैठे हों। You can purchase item such as book, flower, music, CDs, pizza stocks and used car. आप जो है वहाँ पर जो है पुरानी चीज़ें जैसे यूज्ड कार, जैसे हमारा ओ एल एक्स है, फ्लिपकार्ट है, उस सॉरी ओ एल एक्स है हमारा, उस पर हम क्या करते हैं, पुरानी चीज़ें खरीदते हैं, ठीक है, सस्ते दामों में खरीद लेते हैं, बेच देते हैं। हम क्या कर सकते हैं, फ्लावर फूल खरीद सकते हैं, बुक खरीद सकते हैं, म्यूजिक सीडी खरीद सकते हैं, पिज़्ज़ा खरीद सकते हैं, बर्गर खरीद सकते हैं, अपने घर के किराने का जो सामान होता है, दाल, चीनी, चावल, साबुन, सब कुछ खरीद सकते हैं, जूते, चप्पल, कपड़े, सब कुछ। चैट कर सकते हैं, मतलब बात कर सकते हैं। The chat allows you to exchange the type message with another person on the internet. Chat से आप क्या कर सकते हैं, आप अपने मैसेज जो है एक्सचेंज कर सकते हैं, मतलब आप रिसीव कर सकते हैं, उसके मैसेज देख सकते हैं, अपने मैसेज भेज सकते हैं, ठीक है, इंटरनेट पे। A message you send will instantly appear on the other person computer. जैसे ही आप मैसेज भेजते हैं क्या होता है, दूसरा कंप्यूटर जो चला रहा है सामने वाला, जैसे आप मैसेज भेज रहे हैं उसे फ़ौरन वो मैसेज दिखता है, फिर वो मैसेज पढ़ के उसका रिप्लाई करता है, उसका आंसर देता है। जैसे आपने कहा how hi how are you, मतलब हेलो आप कैसे हैं, तो वो कहेगा हाई I am fine, हाँ मैं बेहतर हूँ। तो क्या किया उसने, जवाब दिया। इस तरह से हम क्या करते हैं, मैसेज एक्सचेंज करते हैं। सोशलाइज विद अदर, हम इसकी मदद से सोशलाइज होते हैं, दूसरों से जुड़ते हैं। जैसे you can join social networking sites on the internet that enables you to connect with people who share similar personal and professional interest. हम क्या करते हैं, सोशल नेटवर्किंग साइट्स पर ज्वाइन होकर लोगों से बातचीत करते हैं, उनसे कनेक्ट होते हैं जो कि हमारे प्रोफेशनल इंटरेस्ट को उनका भी हम और हमारा भी सिमिलर पर्सनल और प्रोफेशनल इंटरेस्ट है। जैसे मैं फुटबॉल खेलना पसंद करता हूँ या क्रिकेट खेलना पसंद करता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, मैं और लोगों को देखूँगा जो फुटबॉल खेलना पसंद करते हैं, फिर दोस्ती बढ़ाऊँगा, उनसे भी सीखूँगा, अपने उन्हें भी सिखाऊँगा, इस तरह से, ठीक है। One on most social networking sites the members are connected to each other as friend, friends of friends and so on. और ज़्यादातर जो लोग बाग नेटवर्किंग साइट्स पे, सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे जो कनेक्ट होते हैं एक दूसरे से, वो कैसे, या तो फिर दोस्त होते हैं या दोस्त के दोस्त होते हैं। जैसे कि मैंने कोई अपना, मेरा दोस्त है फेसबुक पे, मैंने आईडी बनाई, उससे फेसबुक पे अपने दोस्त से बात करने लगा। फिर मेरे दोस्त का कोई दोस्त है, वो उसने सोचा कि मैं उसका दोस्त हूँ, तो वो उसने मुझे भी दोस्त बना लिया। फ्रेंड्स में ऐड करते गए, ऐसे फ्रेंड सर्कल बढ़ता जाता है। और कई ऐसे हम रैंडम सर्च करके भी हम दोस्त बना लेते हैं, ठीक है। Social networking is one of the sorry one of the web's most popular pastimes.
सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर पास टाइम्स है वो क्या है नेटवर्किंग पे, वो क्या है social networking. With sites such as Facebook and MySpace boasting over 100 million member each. क्या, जिसमें फेसबुक है हमारा एक सोशल नेटवर्किंग साइट, माई स्पेस बोस्टिंग है एक, जिसमें 100 मिलियन मेंबर जो है दोनों में यूज़ कर रहे हैं। प्ले गेम्स, हम गेम खेल सकते हैं, ये तो हर किसी को पता है। On the internet you can play many different types of online game. ये कह रहे हैं इंटरनेट पे हम जो है कई तरह के ऑनलाइन गेम्स भी खेल सकते हैं, तो ये तो हर किसी को पता है मेरे हिसाब से, इसमें ऐसा नहीं था कुछ कि लोगों को पता ना हो। Searching information on the internet, ये भी मैंने बता दिया कि हम इंटरनेट पे कोई भी इंफॉर्मेशन सर्च कर सकते हैं। देखते हैं, इसमें पढ़ लेते हैं पहला क्या है। The internet is home to many web pages. Internet क्या है, काफ़ी वेब पेजेस का घम है, घर है, हर तरह के वेब पेजेस वहाँ पर मिल जाएंगे। So if you want to visit any particular page then how do you know where to visit. ये कह रहे हैं तो अगर आप किसी भी पर्टिकुलर पेज पर जाना चाह रहे हैं तो आप कैसे विजिट करेंगे, आपको कैसे पता चलेगा, क्या करना है। There are four website call search engine that enable you to quickly search the web pages that you want to visit. ये कह रहे हैं उसके लिए चार वेब वेबसाइट्स हैं, सर्च इंजन हैं, जैसे हम सर्च इंजन कहते हैं, जहाँ पर जाके आप कोई भी वेब पेज सर्च करना चाह रहे हैं फ़ौरन सर्च करिए, गो के बटन पे या एंटर के बटन पे दबाइए, आप उस साइट पर पहुंच जाएंगे। You can search the web either by going directly to our search engine sites और by using the search feature built into your browser. Simple सी बात कर रहे हैं, अगर आपको कोई सर्च करना है तो आप सर्च इंजन साइट पर जाइए या आपका जो इनबिल्ट पहले से ब्राउज़र है उस पर सर्च कर लिए। जैसे हमारा गूगल क्रोम है सिंपल, ठीक है, हमारा ब्राउज़र है, या हमारा गूगल क्रोम है ब्राउज़र है, याहू है, वो सॉरी मोजिला फायरफॉक्स है, इंटरनेट हमारा जो होता है, ठीक है, इंटरनेट एक्सप्लोरर, उसके अंदर सब ये सब सर्च करने के लिए यूज़ करते हैं हम लोग। फिर आई हमारी एक्सरसाइजेस। चलिए तो वन बाई वन एक्सरसाइजेस कर लेते हैं। चैप्टर वन, चैप्टर जो हमारा लास्ट चैप्टर चल रहा है, इसकी एक्सरसाइज फर्स्ट है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जो कि हमें बुक में करनी होती है। ए है इसका all deleted mails automatically move to dash option. जो हमारे सारे डिलीटेड मेल होते हैं वो ऑटोमेटिकली कहाँ पहुंच जाते हैं, बिन ऑप्शन में पहुंच जाते हैं। कहाँ पर, बिन ऑप्शन। फिर बी है with the help of dash option copy of receive email is forwarded to other people. किसकी मदद से हमारी कॉपी जो होती है ईमेल की, जो हमारे पास आया होता है, वो दूसरे लोगों तक जाता है। वो कौन सा ऑप्शन होता है, फॉरवर्ड ऑप्शन। फॉरवर्ड पे क्लिक करेंगे तो जो हम ईमेल खोले हुए हैं, जो ईमेल पढ़ रहे हैं, वो ईमेल दूसरे के पास जाएगा, ठीक है। तो ए का हमारा हो गया सी बिन, बी का हो गया हमारा ए फॉरवर्ड। फिर नेक्स्ट 92 पेज ओपन करिए, page number 92, exercise C, it is dash to sign out from your account to protect your privacy. ये कह रहे हैं ये अननेसेसरी है, मतलब ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी है या दोनों, कि हम साइन आउट करें अपनी प्राइवेसी को बचाने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने अकाउंट के प्रोटेक्ट, प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करने के लिए। क्या ये ज़रूरी है कि हम अपना अकाउंट साइन आउट करें या नहीं है, या दोनों हैं? तो मेरे हिसाब से ज़रूरी है, क्योंकि अगर कोई और उस गूगल को चलाने लगा, मान लो आप गूगल क्रोम आपने यूज़ किया, वहाँ पर अपना अकाउंट लॉगिन कर रखा है, कोई और चलाएगा तो आपका अकाउंट देख लेगा, सारे मैसेज पढ़ लेगा, तो आपको क्या करना है, उसे लॉग आउट कर देना है। अगर वो आपकी लॉगिन भी करना चाहेगा तो आपको पासवर्ड नहीं बताना है उसे, वरना वो लॉगिन कर लेगा, ठीक है। तो सी का क्या हो गया, बी मैंडेटरी।
मैंडेटरी मतलब ज़रूरी होता है साइन आउट करना, ठीक है। Sign out, mandatory to sign out मतलब ज़रूरी हो-, ज़रूरी होता है साइन आउट करना। डी है the internet is an dash communication network. Internet क्या है? एक इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन नेटवर्क है। तो सी का क्या हो गया हमारा? बी। डी का क्या हो गया हमारा? सी। अब आ जाइए इसके एक्सरसाइज टू क्या है हमारी, ये तो हमें कॉपी में करनी है तो हम ये लास्ट में करेंगे, ठीक है, इसे हम लास्ट में करेंगे। पहले आ जाइए फिल इन द ब्लैंक्स पर। फिल इन द ब्लैंक्स देखिए, ये बुक में ही करनी है, ठीक है। Email is one of the fastest and cost effective means of communication, ठीक है, ये हमारे पास बीच में से वर्ड हटा दिए, उसे पूरा करना है। E double F, E double F E C T I V E, effective. Second है in A B C at Gmail dot com, at the rate Gmail dot com. A B C is the user name and Gmail dot com is the domain name. इसे हम क्या कहते हैं, ये हमारा डोमेन नेम होता है, ये हमारा यूज़र नेम होता है। तो यहाँ पर लिखा हमने domain name, D O M A I N, domain name. C third है हमारा attaching a dash is very useful service giving an email program. तो ये क्या था हमारा अटैचिंग अ फाइल, ठीक है। फिर नेक्स्ट है fourth, inbox contain list of all your receive mail. Inbox के अंदर क्या होता है, सारे रिसीव मेल के क्या होते हैं, लिस्ट होती है। अब आइए इसकी एक्सरसाइज टू पर, answer the following question. Question number A, write the step to create an email account. Page number 82 पर है, ये बताना है कि ईमेल अकाउंट कैसे क्रिएट किया जाता है, कैसे बनाया जाता है। पेज नंबर 82 पिन कर लिए, answer number A exercise two, page number 82। चलिए पेज नंबर 82 देखिए, ये है हमारा page number 82, how to create an account, ठीक है। तो यहाँ से लिखेंगे स्टेप फर्स्ट पूरा, स्टेप टू पूरा, स्टेप थ्री पूरा, स्टेप फोर पूरा। पेज नंबर 82 पूरा स्टेप फर्स्ट, पूरा स्टेप टू, पूरा स्टेप थ्री, पूरा स्टेप फोर। और नेक्स्ट स्टेप फोर यहाँ तक है पूरा, यहाँ तक है पूरा स्टेप फोर यहाँ तक, ठीक है। यहाँ पर क्या है step four, type in the desired account name in the desired login name box, ठीक है, यहाँ तक स्टेप फोर। उसके बाद स्टेप फोर यहाँ तक लिखने के बाद स्टेप फाइव पूरा, स्टेप सिक्स पूरा, मतलब देखा जाए तो यहाँ तक पूरा लिखना है। कहाँ से, यहाँ से, ठीक है। यहाँ से लिखना शुरू करना है पेज नंबर 82 से पेज नंबर 83 तक जाना है, यहाँ से लिखना शुरू करना है। और यहाँ से लिखकर ये वाला पूरा आप जो है यहाँ तक लिख लीजिएगा, यहाँ तक लिख लीजिएगा, पूरा मत करिएगा, फोर्थ वाला पूरा मत लिखिएगा, खाली फोर्थ वाला यहाँ तक लिखिएगा नेम बॉक्स तक, ठीक है। फिर 83 पर ये वाला मत लिखिएगा, ये वाला नहीं लिखना है, ये नहीं लिखना है, ये नहीं लिखनी है, ये लाइन दोनों नहीं लिखनी है। फिर स्टेप फाइव यहाँ से लिखेंगे और पूरा स्टेप सिक्स तक यहाँ तक करेंगे। ये क्या है हमारा आंसर नंबर फर्स्ट हो गया, आ, आंसर नंबर ए हो गया, बल्कि ए है, फर्स्ट नहीं है, ए है। एक्सरसाइज कौन सी है, टू, एक्सरसाइज टू है बच्चों, थोड़ा गंदा है, दोबारा लिख देता हूँ, आंसर नंबर ए एक्सरसाइज टू। और स्टार्ट कहाँ से है, स्टार्ट यहाँ से है, answer number A exercise two, page number 82 और पेज नंबर 83। तो वापस आइए क्वेश्चन पर, क्वेश्चन पर आइए और यहाँ देखिए पेज नंबर 82 और इसके साथ साथ पेज नंबर कॉमा 83 दोनों पर है, ठीक है। स्टेप स्टार्ट कैसे करना है, क्वेश्चन से भी लेना पड़ेगा। The steps to create an email account are, email account are, उसके बाद से पेज नंबर 82 और 83 वाला लिखना है। यहाँ से पहले लिखेंगे बुक से, मतलब क्वेश्चन से। बी है write the step for accessing your email account. Email account को एसेस करने के लिए आपको स्टेप्स लिखने हैं, कैसे एसेस करेंगे। पेज नंबर 85 पर है ये, पेज नंबर 85 क्वेश्चन नंबर बी। तो पेज नंबर 85 ओपन कर लेते हैं हम, ये रहा पेज नंबर 85। यहाँ है कंपोजिंग मेल, पेज नंबर 85 और एसेसिंग मेल यहाँ पर है हमारा स्टूडेंट्स बच्चों, ये देखिए, मतलब हमें ई अपना जो है मेल है वो एसेस करना है। एक बार दोबारा आप इसके क्वेश्चन पर आइए, दोबारा देख लेते हैं इसका क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर क्या है। Write the steps for accessing your email account. अच्छा, ईमेल अकाउंट को एसेस करना है, उसके स्टेप्स बताने हैं हमें। तो पेज नंबर 85 ही ओपन कर लिए, ठीक है। Page number 85 question number B, page number 85 open कर लिए, इसका आंसर 85 पर ही है। ये देखिए, to access your email account you are required to log in और साइन इन, यहाँ से लेकर पूरा यहाँ तक। यहाँ पर आपको जो है ना ये बटन नहीं बनाना है, आपको यहाँ पर साइन इन लिख देना है। क्या लिखना है यहाँ पर, ये छोटा सा साइन इन लिखा है तो आपको खाली लिख देना है साइन इन बटन। ऐसे करके गोल मत कर दीजिएगा, ऐसे मत करिएगा, या कर भी देंगे तो गलत नहीं है, मगर ऐसे सिंपल लिख सकते हैं, ठीक है। ये क्या हो गया, आंसर नंबर बी हो गया, exercise two, answer number B exercise two, यहाँ से लेकर यहाँ तक आंसर नंबर बी एक्सरसाइज 2, ठीक है। पेज नंबर 85 पर क्वेश्चन नंबर सी देखते हैं। Question number C, write the steps to compose email. ये कह रहे हैं ईमेल कंपोज करने के स्टेप बताइए। पेज नंबर 85 और 86 पर ही है ये, ठीक है। Answer number C, page number 85 86, ये हो गया हमारा, ये हो गया, अब ये हो जाएगा। Page number 85, page number 85 देखिए, composing mail, this option is use to write an email, ठीक है। आप क्या करेंगे, टू कंपोज मेल या स्टेप्स टू कंपोज मेल ऐसे करके लिखेंगे, फिर स्टेप फर्स्ट लिखेंगे पूरा, स्टेप टू लिखेंगे पूरा, स्टेप फर्स्ट स्टेप टू पूरा लिखेंगे, ये स्टेप फर्स्ट फिर स्टेप टू करके ऐसे पूरा, ठीक है। स्टेप फर्स्ट पूरा, स्टेप टू पूरा, फिर 85 से 86 पर दो स्टेप हैं आगे। सेंड आग के बाद ये पूरा, उसके बाद यहाँ पर step three, step four, step five यहाँ तक लिखना है आपको। ये क्या हो गया, आंसर नंबर सी। अभी हम स्टेप टू छोटा कराते हैं, answer number C exercise, sorry exercise two. अब ये देखिए ये वाला तो बहुत ही बड़ा हो गया, तो ये हमें क्या करना है, कहाँ तक करना है, स्टेप टू ये देख लिए। स्टेप टू देखिए, सिर्फ आपको क्या करना है, enter the address of the receiver email ID to area, बस यहाँ तक। ये वाला नहीं लिखना है, ये नहीं लिखना है पूरा, मैं काट देता हूँ इसे। स्टेप टू सिर्फ यहाँ तक लिखना है, वरना ये बहुत बड़ा है। स्टेप टू देखिए यहाँ तक है पूरा, ये नहीं करना है, ये पूरा नहीं करना है, ये नहीं करना है, ये नहीं करना है, ये नहीं है स्टेप टू में, ठीक है।
स्टेप टू जो मैंने बताया वो करने के बाद डायरेक्ट स्टेप थ्री फोर फाइव यहाँ पर एक बार और देखिए। स्टेप फर्स्ट पहले आप लिखेंगे step to compose mail, question लिखेंगे, आंसर स्टार्ट करेंगे step to compose mail are, step first, फिर स्टेप टू यहाँ तक एरिया तक, स्टेप टू के बाद स्टेप थ्री एट्टी सिक्स पर है, फिर स्टेप फोर स्टेप फाइव, यहाँ पर आंसर सी कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर डी पर आइए, ठीक है, कैसे लिखेंगे आप, the steps to compose email are, sorry जी जी बिल्कुल सही है हमारा आर, इसके बाद आर, उसके बाद पेज नंबर 85 86 पे जो टिक लगाया वो कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर डी देखते हैं अब, how will you sign out from your email, page number 90 पर कि आप अपने ईमेल से साइन आउट कैसे होंगे, लास्ट में हमने बताया था, ठीक है। तो यहाँ देखिए पेज नंबर 90 पर साइन आउट, आफ्टर, यहाँ पर देखिए to sign out, to sign out click the link available on the web page. यहाँ पर आपको क्या करना है, ये साइन आउट लिखा है ऐसे लिख देना है, साइन आउट लिंक पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपका ऐसे साइन आउट बना होता है ऐसे, ये मैंने बड़ा करके लिख दिया, आपको यहाँ नहीं दिख रहा हो तो ठीक है। उसके बाद यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक कौन सा आंसर हो गया ये, answer number D, answer number D और exercise two, exercise two, answer number D, ठीक है, यहाँ से लेकर टू से लेकर पूरा साइड तक, ठीक है स्टूडेंट्स। यहाँ पर हमारा पेज नंबर 90 पे हमने आंसर, लास्ट आंसर जो था वो कंप्लीट करा दिया है। अब इसी के साथ हमारा एनुअल का सिलेबस कंप्यूटर का कंप्लीट होता है। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, एनुअल कोर्स कंप्लीटेड, ठीक है, एनुअल कोर्स कंप्लीटेड। सो यहाँ पर आपका चैप्टर कंप्लीट, इसके साथ आपका कंप्यूटर का सिलेबस कंप्लीट, सिक्स क्लास की आपकी कंप्यूटर की बुक ओवरऑल कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसके कंटेंट पे। हमने सिर्फ आपको एक चैप्टर नहीं पढ़ाया इसमें, कौन सा, chapter number eight, introduction to QBasic. अगर आपको लगता है कि पढ़ लेना चाहिए तो आप अपने घर पे पढ़ सकते हैं, मगर सबसे पहले आपको नाइन और टेन तैयार करना है क्योंकि ये आपके एग्जाम में आ रहा है, ये आपके एग्जाम में नहीं आएगा इसलिए हमने नहीं पढ़ाया है, ठीक है। तो यहाँ पर पार्ट नंबर नाइन में हमारा chapter ten complete. So students next time next books पढ़ेंगे चैप्टर, अब तो अब क्लास सेवन की बुक स्टार्ट करेंगे, ठीक है। क्लास सिक्स आपकी कंप्लीट हो गई। थैंक यू वेरी मच, अस्सलाम वालेकुम।